Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, Google Ads course के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में। गाइस, हम लोग समझने वाले हैं कि जो एक कंज्यूमर की या जो एक प्रोस्पेक्ट की या जो एक यूजर की बायर फनल होती है, उस फनल के अंदर अलग-अलग स्टेजेस होती है, या हम लोग कह सकते हैं कि एक फनल के अंदर, बायर फनल के अंदर अलग-अलग स्टेप्स होते हैं। हर एक स्टेप्स पर यूजर किस टाइप की क्वेरी करता है, क्योंकि क्वेरीज अगर हमें समझ में आ जाए, अगर हमें क्वेरीज के बारे में ठीक तरीके से पता चल जाए, तभी हम लोग अपने जो कीवर्ड्स हैं उनकी अच्छे तरीके से रिसर्च कर सकते हैं। इस चीज में कोई भी डाउट नहीं है। मतलब अगर हमें यह पता चल जाए कि एक्चुअली यूजर किस तरीके से सर्च करता है, राइट। क्वेरीज का मतलब क्या है कि यूजर जब गूगल के ऊपर जाता होगा और जो सर्चेस कर रहा होगा that is basically queries, right. तो अगर हमें यह पता चल जाए कि यूजर किस तरीके से क्वेरीज कर रहा है, अलग-अलग जो स्टेप्स होते हैं एक बायर की फनल में, ठीक है, बायर की हमेशा एक फनल होती है। गाइस, ऐसा नहीं है कि मुझे अगर कोई लैपटॉप खरीदना है मैं सिंपल जाऊंगा अमेजॉन के ऊपर या किसी भी ई कॉमर्स वेबसाइट के ऊपर और सिंपली मैं लैपटॉप खरीद के आ जाऊंगा, ऐसा नहीं होता है गाइस। उससे पहले मैं कुछ रिसर्च करता हूं, कुछ मैं अवेयरनेस कलेक्ट करता हूं, कुछ मैं इंटरेस्ट दिखाता हूं, कुछ मैं अलग-अलग कंपनीज के ऊपर रिसर्च करता हूं, प्राइस वगैरह कंपेयर करता हूं, रिव्यूज वगैरह देखता हूं, ये सारी चीजें हम लोग करते हैं। उसके बाद जाते हैं तब हम लोग लैपटॉप खरीदते हैं, और मैं भी अगर करूंगा तो इसी टाइप से करूंगा, फाइन। तो जैसे अगर मुझे ऑनलाइन लैपटॉप खरीदना है तो मैं क्या करूंगा, बाई, जैसे बाई लैपटॉप ऑनलाइन, ये मेरी एक क्वेरी होगी, है ना, बाई लैपटॉप ऑनलाइन। या अगर मैं बहुत ही मॉडल स्पेसिफिक हो चुका हूं तो मैं लिख दूंगा बाय आसूस, जैसे एग्जांपल के तौर पे आसूस कोई भी है, जेड लेट से मॉडल ले लिया, जेड ऑनलाइन, फाइन। तो यहां तक मैं कैसे पहुंचा, यहां तक मैं इस तरीके से पहुंचा कि मुझे पहले अपनी जो नीड्स थी उनके बारे में पता था कि मुझे किस टाइप का जो है वो लैपटॉप चाहिए, तो उसकी भी मैं रिसर्च करके रखा हुआ हूं कि भाई मुझे प्रोडक्टिविटी के लिए लैपटॉप चाहिए, मुझे गेमिंग के लिए लैपटॉप चाहिए, किस पर्पस के लिए चाहिए। तो उससे पहले मैंने बहुत सारी रिसर्च करी होगी, बहुत सारी क्वेरीज करी होंगी, उसके बाद मैं इस टाइप के कीवर्ड्स तक पहुंचता हूं और फिर जो भी मुझे रिजल्ट दिखाई देते हैं, जो भी मुझे एड्स वगैरह दिखाई देते हैं, फिर मैं वेबसाइट्स पे जाता हूं और फिर मैं वहां से परचेज जो है वो करता हूं। So this is basically the reality और इसी तरीके से काम होता है, फाइन। तो ये जो अलग-अलग स्टेप्स हम लोग बायर्स फनल की बात कर रहे हैं, हर स्टेप्स पे अलग-अलग स्टेप्स में यूजर अलग-अलग तरीके की क्वेरीज करता है, फाइन। तो इन्हीं सब चीजों को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि वो किस टाइप की क्वेरीज किस लेवल पर, फनल के किस लेवल पर वो किस टाइप की क्वेरीज करता है। क्योंकि अगर हमें ये वीडियो समझ में आ गया तो गाइस जो कीवर्ड से रिलेटेड बिड्स होती हैं, कीवर्ड से रिलेटेड बिडिंग स्ट्रैटेजी होती है, किस टाइप से आप अपनी एवरेज सीपीसी को लो कर सकते हैं, ये बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएंगे। क्यों समझ में आ जाएंगे? क्योंकि जो बायर्स फनल होती है ना, ये एक स्टेप होता है, फाइन। इसमें अगर हम लोग बात करें जो हमारी टॉप ऑफ द फनल होती है, टॉप ऑफ द फनल, यहां पर हमारे अवेयरनेस वाली स्टेज होती है जहां पर जो कीवर्ड्स होते हैं वो सस्ते होते हैं, ठीक है, कीवर्ड्स जो होते हैं वो चीप होते हैं। तो आप अपनी एनालिसिस करोगे, आप अपनी रिसर्च करोगे कि एक्चुअली आपको ये अवेयरनेस से रिलेटेड जो कीवर्ड्स हैं उनके ऊपर ऐड चलाना है या नहीं चलाना है। और अगर आपको अवेयरनेस वाले जो कीवर्ड्स हैं उनके ऊपर अगर आपको ऐड चलाना है, क्योंकि वो कीवर्ड्स डायरेक्टली जो है वो कन्वर्ट नहीं होते हैं, ठीक है। जैसे मैं अगर सर्च कर रहा हूं which is the best laptop for gaming, तो इसका मतलब मैं रिसर्च कर रहा हूं कि गेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से लैपटॉप्स बेहतर हैं, ठीक है। मैं इन ऑप्शंस की रिसर्च कर रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैं सीधे सीधे जाऊंगा और इस क्वेरी के बेसिस पे मैं जो है कोई ना कोई लैपटॉप परचेस कर लूंगा, फाइन। तो अगर कोई एडवर्टाइजर, जो मैंने पहले क्वेरी बताई कि which is the best laptop for gaming, इस पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर कोई अगर एडवर्टाइजर एड रन कर रहा है और उसके ऊपर क्लिक्स आती है तो क्या ज्यादा चांसेस हैं कि वहां से कन्वर्जन हो? नहीं, है ना। तो इस टाइप के जो कीवर्ड्स होते हैं उनमें हमेशा कॉम्पिटिशन जो है वो कम होता है। कहने का मतलब अवेयरनेस स्टेज के जो कीवर्ड्स होते हैं, स्टार्टिंग के जो कीवर्ड्स होते हैं, या जिनको हम लोग बोल रहे हैं top of the funnel, top of the funnel के जो कीवर्ड्स होते हैं, वहां पर हमेशा कंपटीशन कम होगा, और कंपटीशन कम होगा तो बट ऑब्वियस सी बात है कि जो आपकी सीपीसी होगी, एवरेज सीपीसी होगी, वो भी कम होगी। तो क्वेरीज और कीवर्ड्स को और बायर फनल को अगर हम लोग डिटेल में समझ जाएं तो हम लोग इस टाइप की चीज़ों को आंसर कर सकते हैं कि हमें किस टाइप से जो कीवर्ड्स हैं उनकी सीपीसी रखनी है, किस टाइप से कीवर्ड के ऊपर बिडिंग करनी है। जैसे मान के चलते हैं अगर हमें कोई ऐसा कीवर्ड दिख रहा है जो bottom of the funnel keyword है, यहां पर मान के चलते हैं, एग्जांपल लेकर चलते हैं, बॉटम ऑफ द फनल अगर कोई कीवर्ड है तो bottom of the funnel keyword में क्या होता है कि चांसेस ज्यादा होते हैं कि यहां से कन्वर्जन आए, हाई चांसेस हैं कि यहां से कन्वर्जन आए, तो हम इसके ऊपर थोड़ा सा एग्रेसिवली बिड कर लेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, इसके ऊपर थोड़ा सा ज्यादा बिड कर लेंगे। इस इन कीवर्ड्स को हम ऐसे रखेंगे कि हम इनको मैनुअली कंट्रोल कर सकें, फाइन। जो हमारे ये वाले कीवर्ड्स हैं इनको हम जो है मैक्सिमाइज क्लिक्स के ऊपर चला देंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर बहुत ज्यादा कंट्रोल भी नहीं चाहिए। हम मैक्सिमाइज क्लिक्स के ऊपर चला देंगे और एक अपर कैपिंग जो है वो हम यहाँ पर लगा देंगे, यानी कि मैक्सिमम सीपीसी बिड जो रखने का हमें ऑप्शन मिलता है ना, वो हम यहाँ पर रख देंगे maximum CPC bid, right. Clear हो रहा है आपको? तो गाइस ये एक्चुअली इंपॉर्टेंस है इस टॉपिक की। आगे बढ़ते हैं गाइस, जैसे मैंने बताया कि कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कोई यूजर डायरेक्टली एक्शन ले ले, कोई यूजर डायरेक्टली कस्टमर बन जाए, ऐसा नहीं है। वो पहले बहुत सारी रिसर्च करके चलता है। तो जब कभी भी कोई परचेज फाइनल होती है तो यूजर सबसे पहले अवेयरनेस वाली स्टेज में जाता है, उसके बाद इंटरेस्ट वाली स्टेज में जाता है, फिर डिजायर में जाता है, यहां पर बड़ी सारी रिसर्च वगैरह वो करता है, उसके बाद वो परचेज फाइनल करता है। तो हो सकता है कि जब वो अवेयरनेस वाली स्टेज पे हो तब भी बड़ी सारी चीजों को वो रिसर्च कर रहा हो, आप जो भी प्रोडक्ट या सर्विस प्रोवाइड करते हैं उससे रिलेटेड बहुत सारी क्वेरीज वो कर रहा हो, फाइन। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपकी अगर आईआईटी कोचिंग है, फाइन, अगर आपकी आईआईटी कोचिंग है तो यहां पर अवेयरनेस वाली स्टेज में यूजर जो है सर्च कर सकता है what to do What to do after class twelfth, class twelfth के बाद क्या करें। तो आपका ये पोटेंशियल कस्टमर है कि नहीं, पहले बात तो ये समझो, क्या ये वाला बंदा जो गूगल के ऊपर जाकर ये सर्च कर रहा है कि मुझे क्या करना है ट्वेल्थ के बाद, वो एक आईआईटी कोचिंग का पोटेंशियल कस्टमर है या नहीं है? बिल्कुल पोटेंशियल कस्टमर है, क्योंकि इसके चांसेस हैं, अगर इसके पास मैथमेटिक्स थी तो इसके चांसेस हैं कि आईआईटी कोचिंग में जाके एडमिशन लेगा, तो ये इसका प्रोस्पेक्ट है, ये भविष्य में इसका कस्टमर बन सकता है। लेकिन अभी ये कोचिंग के पास नहीं आया, ये नहीं कह रहा है कि मुझे कोचिंग में एडमिशन लेना है, या मुझे ये बताओ कि सबसे अच्छी कोचिंग कौन सी है, या मुझे ये बताओ कोचिंग में एडमिशंस किस तरीके से लेते हैं, ये इसकी बात नहीं कर रहा। वो अभी स्टार्टिंग में ही अवेयरनेस वाली फेज में। उसके बाद वो दूसरे टाइप के कीवर्ड सर्च करेगा कि, uh, why do IIT, why do IIT या scope after IIT, fine, job opportunities, job opportunities after IIT, fine. तो इससे हमें क्या क्लियरिटी हो रही है कि अभी वो अवेयरनेस वाली स्टेज में है। तो अगर हम इन कीवर्ड्स के ऊपर बिड करें तो क्या हम बहुत एग्रेसिवली इन कीवर्ड्स के ऊपर बिड करेंगे? नहीं, हम इन कीवर्ड्स के ऊपर कभी भी बहुत एग्रेसिवली बिड नहीं करेंगे। कहने का मतलब यूजर जब स्टार्ट करता है इंटरनेट के ऊपर रिसर्च करना और जब तक वो प्रोडक्ट नहीं खरीद लेता है तब तक वो इस टाइप की एक बायर फनल से होकर गुजरता है। जब वो बायर फनल से होकर गुजरता है तो हर एक स्टेप पे वो कुछ Queries करता है। तो हमें समझना है कि कौन से स्टेप पे किस टाइप की Queries होती हैं, या Queries को देख के हमें समझ में आ जाना चाहिए कि एक्चुअली ये क्वेरी किस टाइप की है। जैसे हम अगर एक्शन की बात करें तो इस वाले पॉइंट पे आके यूजर एक्चुअली ट्रांजैक्शन करता है, मतलब अपनी परचेज को फाइनल करता है। तो Queries देख के हमें समझ में आ जाना चाहिए कि वो जो बंदा है वो किस स्टेज के ऊपर है। क्वेरी देख के हमें समझ में आ जाना चाहिए कि इस क्वेरी के अकॉर्डिंग इस बंदे को अगर प्रॉपर रिजल्ट दिख जाए, हमारा ऐड दिख जाए, उस पर क्लिक करके हमारे लैंडिंग के ऊपर आ जाए, तो वो कन्वर्जन कर सकता है। फाइन। तो बात क्या समझ में आ रही है कि बायर्स फनल का भी रोल है कीवर्ड्स को, Queries को और अच्छे तरीके से समझने के लिए। यहां पर हम लोग इतने सीरियसली इसको क्यों पढ़ रहे हैं? रीजन यह है कि हर स्टेज के जो कीवर्ड्स होते हैं उनकी जो सीपीसी बिड है वो आपको अलग-अलग पड़ सकती है। तो कहीं ऐसी गलती ना कर दें कि आप इन कीवर्ड्स के ऊपर तो बहुत ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, इन कीवर्ड्स के ऊपर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। इन कीवर्ड्स के ऊपर आपको लाइटली बिड करना है, ठीक है, धीरे धीरे बिड करना है, आराम से, प्रेशर नहीं लेके। तो इन कीवर्ड्स के ऊपर बहुत एग्रेसिवली आप बिड कर रहे हैं, बहुत ज्यादा बजट इन कीवर्ड्स के ऊपर स्पेंड कर रहे हैं, यहां के लिए आपने बजट ही नहीं रखा। फाइन। तो इसलिए हमें समझना होगा कि कौन सी Queries किस पर्टिकुलर स्टेज पे आती हैं फनल के, और उसी अकॉर्डिंग हमें उसको डील करना है, उसी अकॉर्डिंग उससे रिलेटेड हमें कीवर्ड रिसर्च करनी है। फाइन। तो यहां पर आप देखो general queries becomes very specific as the prospects move down the funnel. इसकी बात हो रही है, जो जनरल Queries होती हैं वो धीरे धीरे ना स्पेसिफिक होती जाती हैं, बहुत स्पेसिफिक। स्पेसिफिक मतलब टू the point, सीधे मुद्दे की बात होने लगती है ना। यहां पर मैं एग्जांपल आपको बताता हूं, ये ऊपर इसको बोलते हैं हम लोग actually top of the funnel.
इसको बोलते हैं टॉप ऑफ द फनल। ये जो दो लेवल्स आपको दिख रहे हैं इनको हम लोग बोलते हैं मिडिल ऑफ द फनल, ठीक है, मॉफ भी बोला जाता है। मैं यहां पर लिख देता हूं अगर किसी को प्रॉब्लम होगी तो, मिडिल ऑफ द फनल, और यहां पर इसको हम लोग टॉप ऑफ द फनल बोलते हैं और इसको हम लोग बॉटम ऑफ द फनल बोलते हैं, बॉटम ऑफ द फनल। तो एक बात तो क्लियर हो जाती है यहीं से कि टॉप ऑफ द फनल वाले कीवर्ड्स में या क्वेरीज में ट्रांजैक्शनल इंटेंट नहीं होती, मतलब यहां से बंदा खरीदता नहीं है, एक्चुअली बहुत ही डायरेक्ट नहीं खरीदता है ना। यहां पर जो है ना ट्रांजैक्शनल अप्रोच होती है, ठीक है, ये मैं लिख देता हूं यहां पर, यहां पर ट्रांजैक्शनल अप्रोच होती है हमारी। फाइन, अब थोड़ा सा इसकी कीवर्ड्स मैपिंग कर लें तो आपको और समझ में आ जाएगा कि अवेयरनेस स्टेज के कीवर्ड्स किस टाइप के होते हैं, ठीक है, इंटरेस्ट स्टेज के किस टाइप के होते हैं, तो इसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो वही आईआईटी कोचिंग वाला मैं एग्जांपल यहां पर पकड़ के चलता हूं और उसी के बेसिस पर हम लोग यहां पर कीवर्ड्स मैपिंग करते हैं, ठीक है। यहां का मैं एक कीवर्ड लिख रहा हूं अवेयरनेस का, जैसे what to do, what to do after IIT, ठीक है, this is a awareness stage keyword, ये बेसिकली एक अवेयरनेस स्टेज का कीवर्ड है। अब इंटरेस्ट स्टेज पे आ जाते हैं, मतलब अब उसको इंटरेस्ट आ गया तो अब उसकी जो क्वेरीज है ना वो थोड़ी सी चेंज हो जाएंगी, ठीक है। जैसे from where to do IIT coaching, अब उसे समझ में आ गया कि आईआईटी कोचिंग हम कर सकते हैं, या how to prepare for IIT, how to prepare for IIT, ये ज्यादा रिलेवेंट है क्वेरी, ठीक है, क्योंकि वो पहले तो देख रहा था कि क्या करना है after twelfth, not after IIT, after twelfth क्या करना है उसे, ये उसकी पहली क्वेरी थी। सेकंड जो क्वेरी थी वो ये हो गई कि किस तरीके से आईआईटी के लिए वो प्रिपेयर करेगा, सेकंड क्वेरी हो गई। अब डिजायर में आ जाता है how to choose best coachings, how to choose best coaching, क्योंकि उसको डिजायर है बेस्ट कोचिंग में जाने की। अब जब वो सब कुछ फाइनल कर लेता है ना, मुझे सब कुछ क्लियर हो गया, मुझे कोचिंग में ही जाना है पढ़ने के लिए, अब वो ये सर्च करता है बेस्ट आईआईटी कोचिंग, जाहिर सी बात है अपने शहर में ही पढ़ना चाहेगा, इन दिल्ली, अगर कोटा वोटा नहीं जाना है उसको, अगर कोटा वगैरह जाना है फिर तो कोटा चला जाएगा, अदरवाइज वो अपने शहर में ढूंढने की कोशिश करेगा। तो वो यहां पर best IIT coaching in Delhi, वो ये क्वेरी मारता है। अब आपको खुद ही कीवर्ड्स देखकर समझ में आ गया होगा कि कौन सा कीवर्ड किस स्टेज को मैप कर रहा है। आपको चीजें और अच्छे से समझ में आ जाए इसलिए मैंने यहां पर भी एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, आप इस एग्जाम्पल को देखेंगे तो आपको और ज्यादा क्लियरिटी हो जाएगी। जैसे what is the fee of IIT coaching in India, interest और डिजायर, मतलब अब आईआईटी कोचिंग वो बंदा फाइनल कर चुका है, ठीक है, अब उसको इंटरेस्ट आ रहा है और उसकी डिजायर बढ़ रही है, ठीक है, तो इस फेज की क्वेरी है। इंटरेस्ट और डिजायर की दूसरी query, best books related to IIT coaching, तैयारी में वो लग चुका है, कोचिंग की भी बात नहीं हो रही है, लेकिन बेस्ट बुक्स वगैरह उससे ही रिलेवेंट है कि वो कोचिंग में भी आ सकता है। अवेयरनेस स्टेज देखो, what to do after twelfth, मैंने अभी एग्जाम्पल बताया। कमर्शियल इंटेंट देखो, best IIT coaching admissions, best IIT coaching in Delhi. Awareness stage के फिर से example, what is the scope of engineering after ठीक है, ये ट्वेल्थ होगा, ये आईआईटी नहीं है। अवेयरनेस में यहाँ how to take admissions in IIT, ठीक है। तो आपको क्या समझ में आ रहा है कि फनल की हर स्टेज पे जैसे जैसे क्वेरीज बदलती हैं वैसे ही वैसे हमारे कीवर्ड सिलेक्शन की अप्रोच भी बदल जाती है। वो क्वेरीज जो टॉप ऑफ द फनल में होती वो उतनी जल्दी ट्रांजैक्शन नहीं करेंगी, इतनी जल्दी उसमें जो है वो बंदा आके हमारा कोर्स नहीं खरीदेगा, उसमें कमर्शियल इंटेंट बहुत कम होती, तो वहां पर हम कम ध्यान दें और उसी तरीके से जो हमारे बॉटम ऑफ द फनल की कीवर्ड्स होते हैं, क्वेरीज होती हैं, उन पे हम ज्यादा ध्यान दें। दोस्तों आई बिलीव आपको एक और कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो गाइस अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। Till then good bye.